प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भारत पर अपमानजनक टिप्पणी करने वाली मालदीव की महिला मंत्री मरियम शोना को कैबिनेट से सस्पेंड कर दिया गया है। मुताबिक शोना के अलावा दो और डिप्टी मिनिस्टर्स मालशा शरीफ और अब्दुल्ला महजूम माजिद को भी सस्पेंड किया गया है। बातचीत में मालदीव सरकार के प्रवक्ता इब्राहिम खलील ने कहा, भारत के बारे में सोशल मीडिया पर पोस्ट्स के हवाले से जो कुछ चल रहा है, उसके बारे में हमारी सरकार अपना रुख साफ कर चुकी है। फॉरेन मिनिस्ट्री ने भी बयान जारी किया है। भारत के बारे में कमेंट्स करने वाले सभी सरकारी अफसरों को फौरन सस्पेंड किया जा रहा है। खलील ने उन अफसरों वास्तव में मंत्री के नाम का खुलासा नहीं किया, जिन्हें सस्पेंड किया गया है। मंत्री मरियम शौना, डिप्टी मिनिस्टर्स अब्दुल्ला महजूम माजिद और मालशा शरीफ ने प्रधानमंत्री मोदी के लक्षद्वीप दौरे को लेकर आपत्तिजनक टिप्पणी की थी। इसमें भारत की टूरिज्म सेक्टर में फैसिलिटीज को लेकर भी कमेंट्स थे। बॉयकॉट मालदीव्स ट्रेंड होने लगा। वहीं भारत के कई सेलिब्रिटीज ने लक्षद्वीप में पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए भारत सरकार की तारीफ और समर्थन किया। मंत्री मरियम शोना ने सोशल मीडिया पर पोस्ट में pm modi के लिए आपत्तिजनक शब्दों का इस्तेमाल किया। वहीं नेता जाहिद रमीज लिखा कि भारत सर्विस के मामले में हमारा मुकाबला नहीं कर सकता। Mariyam youth empowerment, information and art की डिप्टी मिनिस्टर थीं। उनकी इस पोस्ट पर मालदीव के पूर्व राष्ट्रपति मोहम्मद नशीद ने कहा, शोना ने गलत शब्द कहे हैं। ये बात मालदीव की सुरक्षा और समृद्धि को खतरे में डाल सकती है। राष्ट्रपति मोहम्मद Muizzu की सरकार को ऐसी टिप्पणियों से दूरी बनानी चाहिए। सोशल मीडिया पर एक यूजर ने pm modi का लक्षद्वीप वाला वीडियो शेयर करते हुए लिखा, बढ़िया कदम है। यह मालदीव की नई सरकार के लिए एक बड़ा झटका है, जो चीन की कठपुतली है। इस दौरे के बाद लक्षद्वीप में पर्यटन को भी बढ़ावा मिलेगा। इसके जवाब में पीपीएम के नेता जाहिद रमीज ने लिखा, बेशक यह अच्छा कदम है, लेकिन भारत कभी हमारी बराबरी नहीं कर सकता है। मालदीव पर्यटकों को जो सर्विस देता है, वो भारत कैसे देगा? वो इतनी सफाई कैसे रख पाएंगे जितनी हम रखते हैं? उनके कमरों में आने वाली बदबू टूरिस्टों के लिए सबसे बड़ी दिक्कत होगी।